Dailymarketreview आज लेट अपलोड करने के लिए हम आपसे माफ़ी चाहते हैं। हम देख रहे हैं Dailymarketreview कैसा रहेगा निफ्टी और बैंक निफ्टी का परफॉर्मेंस आने वाले दिन में, आगे के दिन, कल के दिन, वो हम समझने की कोशिश करेंगे टेक्निकल चार्ट की हेल्प से। नमस्कार, मैं जीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर देखा जाए तो हम पहले कह रहे थे कि एक निफ्टी ने हायर लो स्टैब्लिश किया था ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को और वैसा ही एक हायर लो चार अक्टूबर को स्टैब्लिश किया। और जिस तरीके से लगता है कि निफ्टी एक 18,200 का लेवल अचीव करेगा, जिस तरीके के प्राइस एक्शंस हमको देखने मिल रहे हैं डेली चार्ट में, हम लोग ये देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे एक हायर लो स्टैब्लिश किया, फिर एक हाई बनाया, फिर वापस एक हायर लो स्टैब्लिश किया, एक हाई बनाया और वापस एक हायर लो स्टैब्लिश करके नया हाई बनाने की कोशिश कर रहा है निफ्टी। और ऐसा ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है कि निफ्टी यहाँ से एक नया हाई बनाएगा, जिस तरीके के एक्शंस निफ्टी के प्राइस में हमको देखने के लिए मिल रहे हैं। हम लोग यहाँ देख सकते हैं एक लो बनाया, फिर एक नया हाई ब्रेक किया है और आने वाले टाइम में हम लोग एटीन थाउजेंड, 18,000 का भी लेवल निफ्टी में जल्द से जल्द हमको देखने के लिए मिलेगा, जिस तरीके के एक्शंस निफ्टी में चल रहे हैं। वीकली चार्ट्स की बात करें तो इस वीक में अभी तक निफ्टी 290 पॉइंट प्लस है, 1.66% एक एक पॉजिटिव संकेत है। उसके बाद हम लोग देखें मंथली चार्ट पे तो इस मंथ में अभी तक निफ्टी 1.16% 204 पॉइंट प्लस है। अब बात करते हैं बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी का भी मूवमेंट हमको वैसे ही देखने मिल रहा है कि बैंक निफ्टी ने एक अच्छी तरीके से हायर लो स्टैब्लिश किया और वापस एक अप ट्रेंडिंग मूव ले रहा है और यहाँ पे 38,400 का लेवल बैंक निफ्टी जल्द से डच, जल्द से जल्द टच करेगा, ऐसा देख के लगता है प्राइस एक्शंस को। आर्ली कैंडल्स की बात करें तो आर्ली कैंडल हम लोग ये देख सकते हैं, लो बनाया, एक हायर, एक लोअर हाई है, मतलब ये जो हाई है इस हाई से नीचे है, फिर एक हायर लो स्टैब्लिश किया है, मतलब ये जो लो है इस लो से ऊपर है और ये नए, नए लोअर हाई को ब्रेक किया है, मतलब ये नया हायर हाई बना है। जिस तरीके का हम लोग स्टडी करते हैं डाउ, Dow Theory के हिसाब से हमेशा, उस तरीके से लगता है कि बैंक निफ्टी जल्द से जल्द 38,400 के लेवल्स को टच करेगा। डेली चार्ट्स की बात करें तो डेली चार्ट में हम लोग ये देख सकते हैं कि अच्छी तरीके से एक हायर लो स्टैब्लिश किया है और अप ट्रेंडिंग मूव लेता हुआ जा रहा है। वीकली चार्ट्स की बात करें तो इस वीक में भी बैंक निफ्टी 1.38% 515 पॉइंट प्लस है और एक पॉजिटिव संकेत है ये। और जिस तरीके का एक मूवमेंट हमको देखने मिल रहा है प्राइस एक्शन में, हम लोग देख सकते हैं किस तरीके से एक ट्रेंड लाइन को सपोर्ट करता हुआ जा रहा है, तो ऐसा लगता है कि जल्द से जल्द बैंक निफ्टी एक अच्छा मूव, अपसाइड मूव देगा। जिस तरीके से हम लोग ये देख रहे हैं प्राइस एक्शन किस तरीके से अच्छी तरीके से ऊपर जा रहा है बैंक निफ्टी, ये चेक कर सकते हैं हम लोग ट्रेंड लाइन को सपोर्ट करते हुए। मंथली चार्ट की बात करें तो इस मंथ में अभी तक 315 पॉइंट बैंक निफ्टी प्लस है।
अब बात करते हैं हम ईएमएस पे। ईएमएस की बात करें तो बहुत अच्छी तरीके से एक क्रॉसओवर होता हुआ हमको दिख रहा है। थर्टीन ईएमए का फाइव ईएमए के ऊपर है, थर्टीन ईएमए का सपोर्ट लिया है निफ्टी ने, जो ऐसे हमेशा की तरह लिया है पहले भी। और बात करें लोग वीकली चार्ट भी तो फाइव ईएमए के ऊपर है और एक अच्छा अपसाइड मूवमेंट दिखा रहा है हमको निफ्टी। बात करें मंथली चार्ट पे तो मंथली चार्ट में अभी तक फाइव ईएमए के ऊपर है और पॉजिटिव संकेत दिखा रहा है बैंक निफ्टी, माफ़ करना निफ्टी। अब बात करें हम लोग बैंक निफ्टी की तो बैंक निफ्टी फाइव ईएमए के ऊपर है, थर्टीन ईएमए का सपोर्ट लेता हुआ हमको दिख रहा है। वीकली चार्ट्स की बात करें तो वीकली चार्ट्स में भी अच्छी तरीके से अप ट्रेंडिंग है और फाइव ईएमए के ऊपर है। मंथली चार्ट में भी फाइव ईएमए के ऊपर है और एक पॉजिटिव संकेत दे रहा है। तो ओवरऑल देखें तो निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों प्लस है और हमको जब भी निफ्टी या बैंक निफ्टी नेगेटिव हो, माइनस हो, हमको एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देखनी चाहिए। अब एनएसई की साइड पे बात करें तो आज एक एक सौ इकतीस पॉइंट प्लस रहा निफ्टी, तेईस कंपनियां प्लस रही, बीस कंपनियां माइनस रही और एक कंपनी अनचेंज रही। बर्नल शेयर्स में ONGC, IndusInd bank, Coal India, SBI life रहे। गिरनल शेयर्स में Cipla, Hindalco, Shree cement, Tata consumer, ये सब गिरनल शेयर्स में रहे। मोस्ट एक्टिव शेयर्स अगर देखें कि सबसे ज़्यादा वॉल्यूम किस में हुआ है, वो है IRCTC, Tata power, ONGC, Bharti Airtel और रिलायंस इंडस्ट्री में। और देखें कि सबसे ज़्यादा क्वांटिटी किस में हुई है तो हम लोग ये देख सकते हैं Idea, Tata power, Yes bank, ये सब में सबसे ज़्यादा क्वांटिटी हुई है। अब बात करें हम लोग एफआईएस के एक्शन का, एफआईएस ने आज पाँच अक्टूबर को नेट में 1915 करोड़ का सेल किया है और डीआईएस ने 1868 करोड़ का बाइंग किया है। तो एफआईएस थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग करते हुए हमको दिख रहे हैं। अगर हम आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में अपडेट कर पा रहे हैं, कुछ बता पा रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ कि वो भी stock market के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।